हेलो स्टूडेंट, सभी को नमस्कार। क्लास ट्वेल्थ, आज हमारे जो biology का थर्ड चैप्टर है उसका ये नेक्स्ट लेक्चर है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल। जो हमने कल उसमें पिछले लेक्चर में हमने जो है इसके कुछ इमेजेस देखी थी, आज हम इसको थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं अब, ठीक है। उसमें बताया था कि कैसे किस प्रकार से होता है, किस प्रकार से हार्मोन्स का बैलेंस होता है, ठीक है। तो मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो है is the regular natural change that occurs in the female reproductive system that make pregnancy possible. ये बात तो आपको नोट कर लेनी है कि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसके बिना ये एक नेचुरल चेंज है और उसके बिना फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है उसके अंदर प्रेगनेंसी पॉसिबल नहीं है। अगर मेंस्ट्रुएशन साइकिल नहीं होती है, मेंस्ट्रुएशन नहीं होते, मेंसेज नहीं आते, तो प्रेगनेंसी पॉसिबल नहीं है। साइकिल जो है is required for the production of oocyte. और ये साइकिल ये किस लिए है, साइकिल क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जो ऊसाइट्स हैं उनका प्रोडक्शंस जो है, उनका डेवलपमेंट जो है वो ज़रूरी है, उसके लिए ज़रूरी है साइकिल। और दूसरा यूट्रस को प्रिपेयर करना है किसके लिए, प्रेगनेंसी के लिए, ठीक है। तो वो सब चीज़ें जो हैं आफ्टर प्यूबर्टी होता है, ठीक है। अप टू 80% वुमेन, जो अस्सी अस्सी प्रतिशत जो महिलाएँ हैं उनमें कुछ सिम्टम्स आते हैं इस दौरान, मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान, और वो सिम्टम्स रहते हैं एक से दो सप्ताह तक, ठीक है, मेंस्ट्रुएशन के दौरान। और वो कॉमन सिम्टम्स जैसे कि बैक पेन हो गया या फिर ब्लीडिंग आ रही ब्लीडिंग आ रही है और उसमें पेन हो रही है, ठीक है, पेन हो रही है, और ये सब में वेरी करता है, किसी में नहीं भी होते, लेकिन 80% जो महिलाएँ होती हैं उनमें ये सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। जैसे एकेनी, एकेनी का मतलब जैसे मुहासे निकले है, टेंडर ब्रेस्ट, ब्रेस्ट का साइज बढ़ रहा है, ठीक है, ब्लोटिंग, फीलिंग टायर्ड, थका थका महसूस करना, इरिटेबिलिटी, चिड़चिड़ापन और मूड चेंज। तो इस दौरान ऐसे सिम्टम्स कॉमन होते हैं महिलाओं के अंदर, ठीक है। These symptoms interfere with normal life and therefore qualify as perimenstrual syndrome in twenty to thirty percent women. और फिर एक बात और होता है कि एक बात और होती है कि जो सिम्टम्स हैं ये कई बार ऐसा देखा गया है कि जैसे नॉर्मली लाइफ में तो ये आ सकते हैं, मतलब नॉर्मली तो ये होते ही लगभग, लेकिन अगर मान लो इससे और ज़्यादा कोई दिक्कत है, मान लो जैसे कि कोई अलग तरह का फ्लूइड रिलीज़ हो रहा है या फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर है, तो उसको हम प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम हम बोलते हैं, जो 20 से 30% महिलाओं के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। पहला पीरियड जो होता है वो बिगिन होता है 12 to 15 years of age, 12 से 15 साल की उम्र में, एट मतलब हम प्यूबर्टी एज हम बोलते हैं इसको, ठीक है। और इसको बोलते हैं मीनार्की। इस पॉइंट को क्या बोलते हैं, इस टाइम को क्या बोलते हैं, मीनार्की। मतलब मीनार्की का मतलब है जिस टाइम मेंसेस स्टार्ट हुए हैं, ठीक है, पहली बार जिस टाइम स्टार्ट हुए हैं उसको मीनार्की बोलते हैं।
Typical length of time between the first day of one period and the first day of next is twenty twenty one to forty five days in young women and twenty one to thirty five days in adult. जो लेंथ है इस पीरियड की, इस मेंस्ट्रुअल पीरियड की जो लेंथ है वो पहले देश, पहले दिन से, ठीक है, पहले दिन से अगला जो पीरियड है उसके उस दिन तक का जो टाइम है उसको हम मेंस्ट्रुअल पीरियड बोलते हैं। और ये सब में अलग अलग होता है। जैसे यंग वुमेन की बताया इसने twenty one to forty five days होता है या twenty one to thirty five days in adult. लेकिन इसकी अगर एवरेज निकाल के देखें हम तो एवरेज आती है इसकी ट्वेंटी एट डेज। तो ये वेरी करता बेटा, ठीक है। तो जैसे कि कई बार तो किसी में महिला में जैसे जल्दी मेंस्ट्रुएशन टाइम टू टाइम आती है या फिर किसी में जो है टाइम लग जाता है, ठीक है। तो ये वेरी करता है, ठीक है। Menstruation stop occurring after menopause which usually occur between 45 and 55 years of age. जो मेंस्ट्रुएशन है वो स्टॉप होती है कब, कौन सी एज में, 45 टू 55 ईयर्स एज में मेनोपॉज हो जाता है, मतलब मेंस्ट्रुएशन स्टॉप हो जाती है। ब्लीडिंग जैसे एक पीरियड के दौरान जैसे ब्लीडिंग कितने कितने दिन तक रहती है, दो से सात दिन तक ब्लीडिंग रहती है नॉर्मली, ठीक है। किसी में तीन दिन भी हो सकती है, ठीक है। तो ये भी वेरी करता है बेटा। Menstrual cycle is govern by hormone changes. जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसको कंट्रोल किया जाता है किसके द्वारा, हार्मोनल चेंजेस के द्वारा। तो these changes can be altered by using hormonal birth control to prevent pregnancy. कई बार ऐसा भी देखा गया है कि जैसे कि कई महिलाएँ क्या करती हैं, प्रेगनेंसी को रोकने के लिए, कॉन्ट्रासेप्शन के लिए, उसको कॉन्ट्रासेप्शन बोलते हैं, कि वो चाहती है कि प्रेगनेंसी ना हो, तो उसके लिए वो कई बार जो है हार्मोनल जो बर्थ कंट्रोल पिल्स हैं, गोलियां हैं, वो ले लेती हैं, ठीक है। तो एक्चुअल में उन पिल्स में क्या होता है कि उनमें हार्मोन्स का कम्बिनेशन होता है, प्रोजेस्ट्रॉन या एस्ट्रोजन दोनों कम्बिनेशन हो सकते हैं, खाली प्रोजेस्ट्रॉन की भी हो सकती हैं। तो उन पिल्स की वजह से भी जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो एक तरह से हम ये बोल सकते हैं अफेक्टेड हो सकती है, ठीक है। A cycle can be divided into three phase. जो प्रत्येक साइकिल है वो तीन फेज में डिवाइड की हुई है, ठीक है। और इवेंट्स यदि हम बात करें तो इसमें दो इवेंट रहेंगी आपकी, एक तो ओवेरियन साइकिल, दूसरी यूट्राइन साइकिल, ठीक है। थ्री फेजेस तो वो हो गए ना, फोलिकुलर फेज और ओवुलेटरी फेज और ल्यूटियल फेज, ठीक है। मतलब दोनों साइकिल के जो दोनों साइकिल हैं उनमें तीन तीन फेज हैं, ओवेरियन में भी और यूट्राइन में भी। तो ओवेरियन साइकिल के अंदर फोलिकुलर फेज होगा, ओवुलेशन एंड ल्यूटियल फेज होगा, जबकि यूट्राइन साइकिल जो है उसके अंदर पहला फेज जो है मेंस्ट्रुएशन, दूसरा प्रोलीफेरेटिव, प्रोलीफेरेटिव फेज का मतलब जिसमें टिश्यू बन रहा है, और सेक्रेटरी फेज जिसमें वो सेड ऑफ हो रहा है, ठीक है।
पहले अब बात करते हैं, देखो अब एनसीईआरटी की बात करते हैं हम इसमें, ये तो हमने वैसे नॉर्मल पढ़ा। Menstrual cycle, reproductive cycle in the female primates. अब रिप्रोडक्टिव साइकिल जो होती है फीमेल प्राइमेट्स, प्राइमेट्स कौन से होते हैं? प्राइमेट्स में आपके मंकी, एप्स और ह्यूमन बीइंग आते हैं भाई, ठीक है। नॉन प्राइमेट्स में आपके डॉग्स, बफेलो, कैट, ये हम पिछले चैप्टर में, फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था हमने, ठीक है। तो आप मुझको ये बताएंगे, व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज डाल के ये बताएंगे मुझे कि नॉन प्राइमेट्स में कौन सी साइकिल होती है। मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है, कौन सी साइकिल होती है, सभी बच्चे उस साइकिल का नाम मुझे लिख के भेजेंगे, ठीक है। तो reproductive cycle in the female primates में कौन सी होती है? मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, ठीक है। आपको बताना नॉन प्राइमेट्स में, ठीक है। First menstruation begin at puberty and is called menarche. पहला जो मेंस्ट्रुएशन है वो प्यूबर्टी में स्टार्ट होता है, इसको मिनार्के बोलते हैं। In human female menstruation is repeated at an average interval of about 28 29 days and the cycle of event starting from one menstruation till the next one. तो जो साइकिल है वो एक मेंस्ट्रुएशन से नेक्स्ट वन तक जो टाइम पीरियड है उसको हम मेंस्ट्रुएशन साइकिल बोलेंगे। वन ओवम is release, पर एक ओवम रिलीज होगा, ओव्यूलेशन बोलते हैं इसको, प्रोसेस को, during the middle of each menstruation cycle. जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसके मिडल में, तो आपको ध्यान होगा मैंने आपको बताया था फोर्टीन्थ डे जो है ओव्यूलेशन होता है, ठीक है। ट्वेंटी एट डेज या ट्वेंटी नाइन का टाइम पीरियड है तो उसका मिड जो है उस दौरान ओवुलेशन होगा। Major event of menstrual cycle, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल के मेजर इवेंट हैं वो क्या है? Cycle start with menstrual phase. Cycle जो स्टार्ट होती है वह मेंस्ट्रुअल फेज में स्टार्ट होती है, मतलब पहले फेज में, ठीक है। When menstruation flow आकर, जब मेंस्ट्रुअल फ्लो होता है, यूट्रस से मेंस्ट्रुअल फ्लो होता है, मतलब जो एंडोमेट्रियम की लेयर जब सेड हो रही, हो रही होती है उस टाइम होता है, और ये कब तक रहता है? थ्री टू फाइव डेज रहता है। ये मैंने आपको बताया था टू से सेवन या वेरी करता भी, ठीक है। Menstrual flow result due to breakdown of endometrium lining of the uterus. Menstrual flow किसकी वजह से रिजल्ट, किसका रिजल्ट है कि जो एंडोमेट्रियम, देखिए हम तीन लेयर पढ़ी थी, पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम। जो एंडोमेट्रियम है, लाइनिंग है यूट्रस की, और जो ब्लड वेसल है वो सेड ऑफ हो जाती हैं, which form liquid that come out through vagina, vagina से वो बाहर आएगा। ये बात भी आपको याद रखनी, मेंस्ट्रुएशन होगी कब? जब रिलीज ओवम, जो सेकेंडरी oocyte release हुआ था और वो फर्टिलाइज नहीं हुआ, उसको स्पर्म नहीं मिला, तब ये मेंस्ट्रुएशन होगी, ठीक है। और यदि मेंस्ट्रुएशन नहीं आ रही किसी फीमेल को आफ्टर इंटरकोर्स, आफ्टर सेक्स, तो जो मेंस्ट्रुएशन नहीं आ रही तो वो इंडिकेशन होता है प्रेगनेंसी का। वो किसका इंडिकेशन होता है? प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी में मेंस्ट्रुएशन नहीं होगी भाई।
However, it may also be caused due to some other underlying causing like stress, poor health. और कई बार मेंस्ट्रुएशन क्यों, मेंस्ट्रुएशन लैक ऑफ मेंस्ट्रुएशन क्यों हो सकता है? क्योंकि यदि स्ट्रेस है या पुअर हेल्थ है या किसी न्यूट्रिशन की कमी है, उसकी वजह से भी जो मेंस्ट्रुएशन है वो टाइम टू टाइम नहीं आ, आ, आ पाती, ठीक है। Menstruation phase is followed by follicular phase. जो पहला मेंस्ट्रुअल फेज है वो किसके द्वारा फॉलो किया जाएगा? फॉलिकुलर फेज। ये वही फेज है जिसमें फॉलिकल्स डेवलप हो रहे हैं। ड्यूरिंग दिस फेज, इस फेज के दौरान क्या होगा? प्राइमरी फॉलिकल जो ओवरी के अंदर है वो फुल्ली मैच्योर हो जाएँगे ग्राफियन फॉलिकल में, और इसी प्रकार साथ साथ में जो एंडोमेट्रियम की जो लेयर है यूट्रस के अंदर वो रीजनरेट हो जाएगी, उसको बोलते हैं प्रोलिफेरेशन, वो बनना शुरू हो जाएगी मतलब, ठीक है। The change in the ovary, ये जो ओवरी में चेंज है and the uterus induced by change in the level of primary and ovarian hormone, pituitary and ovarian hormone. तो ये जो ओवरी और यूट्रस के अंदर चेंज हो रहे हैं ये किन हार्मोन्स की वजह से होंगे? पिट्यूटरी एंड ओवेरियन हार्मोन की वजह से। स्टिमुलेटेड बाय ग्रेजुअली, इन्हीं हार्मोन की वजह से stimulated increasing amount of estrogen, जो अमाउंट होगी एस्ट्रोजन की, जब अमाउंट बढ़ेगी फॉलिकुलर फेज में, मैंने आपको बताया था ग्राफियन फॉलिकल बन जाएगा तो एस्ट्रोजन का हार्मोन पीक लेवल पे होगा, ठीक है। और discharges of blood menses flow stop, और उसी टाइम क्या होगा कि जो मेंस्ट्रुअल फेज में जो एक तरह से मेंस्ट्रुएशन फेज में जो एक तरह से मतलब जो डिस्चार्ज हो रहा था ब्लड फ्लो का, वो स्टॉप हो जाएगा फॉलिकुलर फेज के अंदर, ठीक है, वो फॉलिकुलर फेज में स्टॉप हो जाएगा। And the lining of the uterus thickness, और जो यूट्रस की लाइनिंग है वो दोबारा से बनना शुरू हो जाएँगी और थिक होना शुरू हो जाएँगी। Follicles in the ovary begin develop under the influence of complex interplay of hormone. जो फॉलिकल्स डेवलप हो रहे हैं ओवरी के अंदर वो भी हार्मोन के किसके कॉम्प्लेक्स हार्मोन की वजह से मतलब डेवलप हो रहे हैं। After several days one और occasionally two become dominant, non dominant follicle shrink and die. एक बात और सुने, इसमें कई बार ऐसा देखा गया है कि ओवरी के अंदर देखो, ओवरी के अंदर एक साथ चार पांच जो प्रीमियर प्रीमोडियल फॉलिकल है एक साथ निकलते हैं वो, ठीक है। अब उनमें से कौन ओवम बनाएगा, कौन सेकेंडरी oocyte बनेगा, वो बाद में सिलेक्ट होता है, वो बाद में डिसाइड होता है। तो उसमें जो, जो और बाकी जो डिजनरेट हो जाएँगे। तो एक तरह से मान लो एक समय में ओवरी ने दो जो है प्रीमोडियल फॉलिकल से दो ओवम बना दिए, सेकेंडरी oocyte बना दिए दो, ठीक है। अब दो बन गए तो एक सिंपल सी बात है ना, यहाँ पर दो बन गए और दो स्पर्म आ गए, दो स्पर्म आ गए और दो ही क्या है सेकेंडरी oocyte है, तो दो कौन सी कंडीशन बन जाएगी वो, जब फर्टिलाइजेशन होगी तो डाइजाइगोटिक कंडीशन बनेगी और उसमें डाइजाइगोटिक ट्विंस बनेंगे।
वो एक लड़का एक लड़की भी हो सकती है, दोनों लड़के भी हो सकते हैं डाई डाईजाइगोटिक ट्विंस में, और दोनों अलग अलग होंगे। लेकिन मोनोजाइगोटिक ट्विंस मैंने आपको बताया था, मोनोजाइगोटिक ट्विंस जो हैं उसमें क्या होता है कि एक जो सिंगल जाइगोट है उससे जब एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है तो एम्ब्रियो दो हिस्सों में डिवाइड हो गया, ठीक है। एम्ब्रियो जब दो हिस्सों में डिवाइड होता है तो उससे जो मतलब बेबी बनेंगे, जो चाइल्ड बनेगा वो सेम होंगे दोनों, एक ही सेक्स के होंगे और मतलब उनकी जो मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर वो भी सेम होंगे, ठीक है। तो इसमें देखो इसने बता दिया आफ्टर सेवरेल वन और ओकेशनली टू बिकम डोमिनेंट, मतलब चार पांच फॉलिकल्स निकले थे, चार पांच प्रीमोडियल फॉलिकल निकले, रिलीज हुए, ठीक है, और वो उनमें से केवल एक या दो डेवलप हुए जो डोमिनेंट थे, बाकी जो नॉन डोमिनेंट थे वो श्रिंक कर जाएंगे और डाई हो जाएंगे। अप्रोक्सीमेटली मिड साइकिल, जो मिड साइकिल है twenty four thirty six hour after luteinizing hormone surge the dominant follicle reach and secondary event called event called ovulation. क्या होता है मिड में, साइकिल के बीच में चौदहवें दिन जो है क्या होता है कि जैसे ही डेवलप हुआ ग्राफियन फॉलिकल डेवलप हो गया, secondary oocyte Graafian follicle develop होते ही एस्ट्रोजन का लेवल पीक पे है, एस्ट्रोजन लेवल ने जाके पिट्यूटरी ग्लैंड को एक सिग्नल दिया और पिट्यूटरी ग्लैंड ने ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को रिलीज किया और उसका भी एकदम से लेवल बढ़ा दिया। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एलएच सर्ज हम बोलते हैं, ठीक है। तो जो डोमिनेंट फॉलिकल था, जो डोमिनेंट फॉलिकल से जो ग्राफियन फॉलिकल बना था वो सेकेंडरी ओसाइट रिलीज कर देगा और इसी प्रोसेस को हम ओवुलेशन बोलते हैं। आफ्टर ओवुलेशन, ओवुलेशन के बाद में क्या होगा, ओवोसाइट। ओवोसाइट का मतलब क्या है, सेकेंडरी ओसाइट हुई, कभी कंफ्यूज हो जाओ ओवोसाइट क्या है। Only lives for twenty four hours, जो सेकेंडरी ओसाइट है वो ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए, ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए ही रहेगा और लेस विदाउट फर्टिलाइजेशन। और मान लो फर्टिलाइजेशन नहीं होती तो जो क्या होगा कि जैसे ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए जिंदा है वो, ठीक है, और फर्टिलाइजेशन का वेट कर रहा है लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं हो रही, तो जो रिमेन्स डोमिनेंट फॉलिकल है वो कॉर्पस ल्यूटियम में चेंज हो रहा है और कॉर्पस ल्यूटियम क्या करेगा, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के लार्ज अमाउंट प्रोड्यूस करेगा। और ये भी एक बात है कि जब प्रोजेस्टेरोन हार्मोन लेवल बढ़ रहा है तो यूट्राइन की लाइन जो है और भी थिक हो जाएंगी, ठीक है, ताकि एम्ब्रियो जब आएगा वहाँ पर, फर्टिलाइजेशन के बाद जब एम्ब्रियो आएगा, ठीक है, तो वहाँ पर आके वो इम्प्लांट होना है, वहाँ पर आके सिचुएटेड होना है उसको, ठीक है। If implantation does not occur, यदि इम्प्लांटेशन नहीं होती दो सप्ताह तक, तो कार्पस ल्यूटियम जो है इनवोल्यूट, इनवोल्यूट का मतलब कार्पस ल्यूटियम डिजनरेट कर जाएगा और उससे प्रोजेस्टेरोन लेवल और एस्ट्रोजन लेवल दोनों का लेवल एकदम से गिरेगा और एकदम से गिरेगा तो जो यूट्रस की जो लाइनिंग है वो सेड ऑफ हो जाएंगी, that is called menstruation. और वो किसकी वजह से हुई, प्रोजेस्टेरोन एस्ट्रोजन हार्मोन के लेवल डाउन जाने से।
Menstruation also occur in closely related prime, और यही मेंस्ट्रुएशन क्लोजली रिलेटेड प्राइमेट्स में होती है, एप एंड मंकी के अंदर भी यही होती है। ये देखिए मेंस्ट्रुअल फेज स्टार्टिंग कहाँ से है, मेंस्ट्रुअल फेज से बेटा, ठीक है। मेंस्ट्रुअल फेज, फिर फॉलिकुलर फेज होगा, फिर ओवुलेटरी फेज होगा, फिर ल्यूटियल फेज होगा। इसमें the secretion of, अब हार्मोन्स की बात कर लेते हैं। इसमें एनसीईआरटी में क्या बता रखा है, गोनाडोट्रोफिन हार्मोन, गोनाडोट्रोफिन हार्मोन आपके दो हैं, एलएच और एफएसएच, ठीक है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और follicle stimulating hormone. Increase gradually during the follicular phase, ये फॉलिकुलर फेज के दौरान मतलब धीरे धीरे इंक्रीज होते हैं। स्टिमुलेट फॉलिकुलर डेवलपमेंट, तो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग का मतलब जो फॉलिकुलर की डेवलपमेंट में हेल्प करे, और इसके साथ ही एस्ट्रोजन हार्मोन भी रिलीज होगा, किससे, ग्रोइंग फॉलिकल से, ठीक है। तो तीन हार्मोन यहाँ पर कर रहे हैं काम। Both L H and F S H attain a peak level, दोनों का लेवल बढ़ जाएगा कब, फोर्टीन्थ डे, चौदहवें दिन साइकिल के मिड में। Rapid secretion of luteinizing hormone, जब रैपिड सिक्रेशन होगा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का तो इसका मैक्सिमम लेवल देखने को मिलता है मिड साइकिल में, और इसको एल एच सर्ज बोलते हैं। इससे क्या होगा, ग्राफिन फोलिकल रैप्चर हो जाएगा और उससे ओवम रिलीज होएगा, ओवुलेशन बोल देंगे, ठीक है। फिर ओवुलेटरी फेज की बात करते हैं। Ovulation is followed by the luteal phase which which जो सॉरी ओवुलेट ओवुलेशन हो गया, ओवुलेशन जो है वो ल्यूटियल फेज के द्वारा फॉलो किया जाएगा, और उसमें जो रिमेनिंग पार्ट है ग्राफिन फोलिकल का वो कार्पस ल्यूटियम में चेंज हो जाएगा। कार्पस ल्यूटियम जो है वो लार्ज अमाउंट में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन रिलीज करेगा, जो कि एसेंशियल है किसके लिए, जो एंडोमेट्रियम है यूट्रस के अंदर उसकी डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। Such an endometrium is necessary for implantation of the fertilized ovum and other event of pregnancy. जो एंडोमेट्रियम है वो नेसेसरी क्यों है, वो जो फर्टिलाइज्ड ओवम आएगा उसके इम्प्लांटेशन के लिए ज़रूरी है, और साथ में जो अदर इवेंट्स प्रेगनेंसी की उनके लिए ज़रूरी है, ठीक है। During pregnancy all event menstruation cycle stop, pregnancy के दौरान जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल की जितने भी इवेंट्स हैं वो स्टॉप रहती हैं, कोई मेंस्ट्रुएशन नहीं होती, प्रेगनेंसी होती है, नौ महीने की होती है ना प्रेगनेंसी, तो उस दौरान कोई भी मेंस्ट्रुएशन साइकिल नहीं होगी। और यदि फर्टिलाइजेशन नहीं हुई है तो कार्पस ल्यूटियम डिजनरेट कर जाएगा, ठीक है। और the this causes disintegration of endometrium, जैसे ही डिजनरेट करेगा कार्पस ल्यूटियम, प्रोजेस्टेरोन का लेवल गिरेगा, प्रोजेस्टेरोन का लेवल गिरेगा तो एंडोमेट्रियम टूट जाएगा, ठीक है, और एक नई साइकिल बननी शुरू हो जाएगी। In human being menstruation cycle ceases, ceases का मतलब स्टॉप हो जाती कब, around fifty years of age, that is termed as menopause, ठीक है। साइक्लिक मेंस्ट्रुएशन जो है वो इंडिकेटर होती है, ये भी आपको याद रखना है। यदि किसी फीमेल में, किसी गर्ल्स में जो साइकिल है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल है, वो टाइम टू टाइम आ रही है, बिल्कुल उसमें कोई मतलब चेंज नहीं है, कोई उसमें मतलब डिफरेंस नहीं है, तो उस वो इंडिकेशन होती है किसका, कि जो उसकी नॉर्मल, जो उसकी रिप्रोडक्टिव लाइफ है वो नॉर्मल है, ठीक है।
वो क्या है, नॉर्मल है। ये देखिए आपके एनसीईआरटी का डायग्राम। तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो ओवेरियन इवेंट्स, देखो डेवलपिंग सारा जो मतलब एक तरह से आधार हम इसका बेस हम बोल सकते हैं वो ओवेरियन इवेंट्स बेटा। जैसे डेवलपिंग हो रही फॉलिकल्स की, तो साथ ही साथ ही देखो जैसे डेवलपिंग हो रही है प्राइमरी, तो मेंसेस आ गए थे, ठीक है, ब्लेड स्टार्टिंग में नंबर एक तीन पे दिखा रखा है, तो यहाँ से स्टार्टिंग हो गई। अब धीरे धीरे एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ेगा, एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ेगा तो एंडोमेट्रियम की लेयर भी बढ़नी शुरू हो गई, थिकनेस बढ़नी शुरू हो गई, ठीक है। प्रोजेस्टेरोन का लेवल बिल्कुल गिरा हुआ है, और जब मिड में जाएगा एस्ट्रोजन का लेवल हाई पे पीक पे हो जाएगा फोर्टीन्थ डे, तो उसी प्रकार जो पिट्यूटरी हार्मोन है एल एच, उसका लेवल भी एकदम से और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का भी लेवल बढ़ेगा, ठीक है, एल एच सर्ज बढ़ेगा, एल एच सर्ज हो जाएगा और उससे क्या होगा कि जो ओवुलेशन हो जाएगा। देखो ग्राफियन फॉलिकल से फिर सेकेंडरी oocyte बाहर निकल गया, ठीक है। फिर एकदम से इसका जैसे लेवल गिरेगा तो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ रहा है, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल क्योंकि कार्पस ल्यूटियम बन गया ना, कार्पस ल्यूटियम प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करना शुरू कर देगा, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ा तो इसकी एंडोमेट्रियम की लाइनिंग और भी थिक हो गई। और जब आगे चल के जब मान लो फर्टिलाइजेशन नहीं हुई है तो कार्पस ल्यूटियम जो है वो डिजनरेट करेगा, कार्पस एल्बिकन्स में चेंज होगा, ठीक है, तो उससे फिर वापिस प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल नीचे गिरेगा और उसी प्रकार जैसे एंडोमेट्रियम जो लाइनिंग है वो धीरे धीरे सेड ऑफ हो रही है, ठीक है, इससे फिर आगे नई साइकिल बिगिन हो जाएगी, ठीक है। तो ये था बेटा, एक बार फिर दोबारा से हम कर लेते हैं इसको रिवाइज। फोलिकुलर फेज ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं इसको आपको रिवाइज करवा रहा हूँ बेटा। फोलिकुलर फेज फर्स्ट, इसमें हम फोलिकुलर फेज देखें, phase of the menstruation cycle during which follicle in the ovary mature, जिसके अंदर फॉलिकल्स ओवरी के अंदर मैच्योर होंगे। It end with ovulation. Follicular phase का एंडिंग क्या है, जब ओवुलेशन हो जाएगा तो फोलिकुलर फेज एंड हो जाएगा, ओवुलेटरी फेज स्टार्ट हो जाएगा। Main hormone controlling this stage, follicular phase में कौन सा हार्मोन जो है कंट्रोल करता है, एस्ट्रोडॉयल। एस्ट्रोडॉयल का मतलब कंफ्यूज मत होना, ये एस्ट्रोजन ही हार्मोन का नाम है, ठीक है। एस्ट्रेडॉयल जो है एस्ट्रोजन हार्मोन का ही नाम है। There are several step in the process of follicular development that occur in the follicular phase. पहला इनिशिएशन, स्टार्टिंग इसकी स्टार्टिंग कब होगी, स्टार्टिंग होगी जब इसमें मेंसेस, जब ये स्टार्टिंग होगी तो मेंसेस स्टॉप हो जाएंगी, ठीक है। मेंस्ट्रुअल फेज के दौरान, बाद, तुरंत बाद ये फॉलो होता है follicular phase. Recruitment and progression, इसमें मतलब बढ़ने इस हिसाब से, जैसे कि जिस हिसाब से एक तरह से सेकेंडरी oocyte की रिक्वायरमेंट है, कितने ओवम बनने हैं, तो उस हिसाब से प्रोग्रेस होगी। प्री ओवुलेटरी मैचुरेशन होगा, फिर ओवुलेशन होगा इसमें लास्ट में, ठीक। ये देखिए ओवेरियन साइकिल, ठीक है। और एक बात और बता दें आपको, इसमें जब ओवुलेशन होता है तो उस दौरान जो बॉडी का टेम्परेचर है वो स्लाइटली जो है बढ़ जाता है, इंक्रीज हो जाता है भाई, ठीक है। <coughs> ओवुलेशन के दौरान जो है बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है बॉडी का, ठीक है। देखिए फोलिकुलर फ़ेज़ में इसमें प्रीमोडियल फॉलिकल है, प्राइमरी फॉलिकल है, देखो कितने आए हैं एक साथ प्राइमरी फॉलिकल और फिर सेकेंडरी फॉलिकल भी बने हैं। और एट्रेसिया, एट्रेसिया जो है ये एक्चुअल में जो बाद में डिजनरेट हो रहे हैं जो फॉलिकल्स, और केवल एक सिलेक्शन का मतलब एक हो गया सिलेक्ट, ठीक है, सिंगल सिलेक्टेड टर्सरी फॉलिकल। वो देखो डेवलप तीन चार कर रहे थे एक साथ, लेकिन उनमें से डोमिनेंट जो था, जो सिलेक्शन किया था वो एक ही जाके आके सिंगल सिलेक्टेड बना है और बाकी जो है डिजनरेट हो गए। एक चीज़ और इसमें constant development of early stage follicles two month. अब आप सोच रहे हो बेटा फॉलिकल्स को डेवलप होने में दो महीने का टाइम लगता है। अब सोच रहे हो सर दो महीने का टाइम कैसे लगेगा? दो ओवरी हैं, एक मेंस्ट्रुएशन साइकिल वन मंथ का, तो एक बार जैसे राइट कर रही है तो लेफ्ट के अंदर वो प्रोसेस चल रहा होगा, एक महीना उसका हो गया, फिर अगला एक महीना और जुड़ेगा उसके अंदर, दो महीने हो गए, ठीक है। अब ये हार्मोनल कंट्रोल है, तो हाइपोथैलेमस से रिलीज होता है गोनाडोट्रोफिन रिलीजिंग हार्मोन, जिससे पिट्यूटरी ग्लैंड एक्टिव होगा, एंटीरियर और पोस्टीरियर, ठीक है। और एंटीरियर से दो रिलीज हुए कौन से, एलएच और एफएसएच, ठीक है। एलएच जो है वो थीका सेल, थीका सेल का मतलब जो फॉलिकल्स डेवलप हो रहे हैं उनकी जो लेयर है उस थीका सेल्स बोलेंगे, ठीक है। और उस वो स्टिमुलेट करेंगे ग्रेनुलोसा सेल्स को, ग्रेनुलोसा सेल्स जो हैं वो रिलीज करेंगी कौन सा, एस्ट्रोजन हार्मोन। एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल जैसे जैसे बढ़ेगा, ठीक है, तो ओवुलेशन वो फिर किसको स्टिमुलेट करेगा, वो स्टिमुलेट करेगा एल एच एंड पिट्यूटरी को, वहाँ से एल एच रिलीज हुआ तो एल एच जो है क्या करेगा, एल एच, एल एच जो है वो ओवुलेशन में हेल्प करवाएगा। तो फॉलिकल का क्या काम था, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन का, फॉलिकल्स डेवलप करवाना, ठीक है। Ovulation, the release of egg from the ovary, इसको ओवुलेशन बोलते हैं। In humans this event occurs when the ovarian follicle rupture and release the secondary. ये इवेंट वुमन में कब होती है, जब ओवेरियन फॉलिकल जो है रैप्चर होते हैं और वो सेकेंडरी oocyte रिलीज करते हैं। आफ्टर ओवुलेशन, ओवुलेशन के बाद जो है ल्यूटल फेज शुरू होता है, जिसमें एग जो है वो फर्टिलाइजेशन के लिए अवेलेबल होता है by sperm. In humans ovulation occurs about midway, ovulation जो है मिड वे में होता है through the menstruation cycle after the follicular phase, follicular के फेज के बाद। फ्यू डेज सराउंडिंग ओवुलेशन, कुछ मतलब दिन तक हम बोल सकते हैं ovulation approximately days ten to eighteen of a twenty eight a day of cycle. ये बात भी कंफर्म है। क्या होता है कि जो ओवुलेशन है वो दस से अठारहवें दिन के बीच होता है, पहले भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन एवरेज में हम फोर्टीन्थ डे ही मानेंगे इसकी, ठीक है। तो इसको हम फर्टाइल पीरियड बोलते हैं बेटा, क्योंकि इस दौरान प्रेगनेंसी के चांसेस जो हैं वो हंड्रेड परसेंट होते हैं, ठीक है। इसमें प्रेगनेंसी के चांसेस ज़्यादा होते हैं इस पीरियड में।
एस्ट्रोजन लेवल जब पीक पे होगा तो वो तो एंड हो जाएगा फोलिकुलर फ़ेज़ का, और उससे जो है surge in level of L H and F S H, इन दोनों का लेवल बढ़ेगा। और this last twenty four to thirty six hours, और ये कब तक होता है? Twenty four to thirty six hours तक होता है। रिजल्ट इन the rapture, जिससे ओवरियन फॉलिकल रैप्चर हो जाएगा और ओसाइट रिलीज हो जाएगा ओवरी से, ठीक। अब आते हैं ल्यूटियल फेज में। ल्यूटियल फेज जो है वो लेटर फेज है मेंस्ट्रुएशन साइकिल का। ये कार्पस ल्यूटियम के साथ शुरू होता है और प्रेगनेंसी, यदि प्रेगनेंसी होती है तो तो ये कार्पस ल्यूटियम से, सेफ रहेगा और प्रोजेस्टेरोन रिलीज करता रहेगा। अगर प्रेगनेंसी नहीं होती है तो ये ल्यूटियोलाइसिस मतलब कार्पस ल्यूटियम डिजनरेट कर जाएगा। Main hormone associated with this stage is progesterone. इस हार्मोन, इसमें कौन सा हार्मोन ज़्यादा रिलीज होता है? प्रोजेस्टेरोन, ठीक है। तो ये एक मतलब ल्यूटियल फेज के दौरान सबसे ज़्यादा रिलीज होने वाला हार्मोन है, ठीक है। ये देखिए इसमें प्रोजेस्टेरोन का लेवल दिखा रखा है, ठीक है, कब बढ़ेगा, एस्ट्रोजन का लेवल बता रखा है, ठीक है, एल एच का, एफ एस एच का, चारों का बता रखा है इसी डायग्राम में। अब यूट्राइन साइकिल की बात करते हैं। देखो हमने ओवेरियन साइकिल की बात कर ली, यूट्राइन साइकिल, यूट्राइन में भी, यूट्रस में भी चेंज होते हैं, मेंसेज, प्रोलिफेरेटिव, सेक्रेटरी फेज, ठीक है। फर्स्ट फेज जो है ये यूट्राइन साइकिल में पहला फेज जो है वो मेंसेज का है। मेंसेज से यूट्राइन साइकिल स्टार्ट होती है और जिसमें यूट्राइन टिश्यू पूरे तरह से सेड ऑफ हो चुका होता है, ठीक है, अननीडेड मतलब जिसकी आवश्यकता नहीं थी वो। और ये फिर फॉलो होता है किसके द्वारा? प्रोलिफेरेटिव फेज के द्वारा। जो यूट्राइन साइकिल के अंदर जो मेंस्ट्रुअल फेज है वो किसके द्वारा फॉलो होता है? प्रोलिफेरेटिव फेज, जिसमें दोबारा से टिश्यू रीजनरेट करना शुरू कर देता है। Last but then last but not least the secretory phase. उसके बाद सेक्रेटरी फेज होता है जबकि जहाँ पर आर्टरी और ग्लैंड्स जो हैं वो सप्लाई करते हैं टिश्यू को रीजनरेट करने में, ठीक है। ऑल टुगेदर ये सभी मिलके यूट्राइन साइकिल बनाते हैं। Take an average twenty eight days but this can vary from, वो तो मैंने आपको बता दिया कि किसी फी, सभी फीमेल में अलग अलग वेरी करता है ये। ये देखिए यूट्राइन साइकिल फेज, देखो मेंसेस से स्टार्ट हो गई, लाइनिंग बननी शुरू हो गई इसकी यूट्रस के अंदर, प्रोलिफेरेटिव में और इसका साइज बढ़ा, सेक्रेटरी फेज में और बढ़ा, फिर बाद में ट्वेंटी एट डेज में दोबारा से मेंसेस, ठीक। तो इस लेक्चर में इतना ही बेटा। तो इसको लेक्चर को नोट कर लेना अच्छे तरीके से, नोट्स बना लेना अपने, ठीक है। डायग्राम भी बना लेना, जो ये ग्राफ बना रखे हैं इनको ज़रूर बनाना बेटा, ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। चाहे कलरफुल पेंसिल से या पेन से बना लेना आप। और आज का लेक्चर आपका इतना ही है, बाकी नेक्स्ट क्लास में। Thank you and have a nice day.